आज का जो हमारा लेक्ट्चर है वो चैप्टर नमबर वन का यूनिट 1.4 है जिसका नाम है बोन्स अब आपको पता है कि बोन्स बेसिकली क्या होती है हडी होती है आपके जिसेम में हार जगा बोन्स है आपके जिसम बना ही बोन्स इसकी बहुत साफ निसाल एक यह पजहने एक डिछा का दू दिक्क दूइं लगार पूले तो that's the whole skeleton और आप डेख सकते हैं कि स्केलेटन में हर जगा जो है bones है basically there are bones everywhere right अब आपने स्केलेटन को सही से देख लिया अब जरह हम आजाते हैं page number 10 पर सही है they are asking can you feel a lot of hard things in main part of your body we have a lot of main parts in your body like for suppose your fingers right हम दुबा निचा हो जाते हैं main parts में जी आपका पूरा हाथ आ जाता है main parts में जी आपकी टांगे आ जाती है सही है main parts में जी आपका head आ जाता है main parts में जी आपकी rib आ जाती है like basically your whole body and the main parts right तो वो पूश रहे है can you feel hard things कि आपको सक चीज महसूस कर सकते हो in the main part of your body अब अगर आप feel कर सकते हो तो वो क्या है right वो है आपकी bones they are your bones अब अगला वो आपसे सवाल कर रहे है के do you know why you have bones like कि आपको पता है why do you have bones आपके वास bones क्यों है right आपको पता है कि आपको पता है कि आपको चीज फाल्तू में तो लिए बनाई रहे है और रहे हर चीज कोई ना कोई मक्सद है हर चीज का so obviously जब आपकी पूरी बोड़ी में हर जगा बोड़ी में मतलब आपको आपको जो कान है इतना छोटा सापका कान है पूरी बोड़ी में उस के अंदर भी जबाकी बोड़ी में लेकिन बहुत हलकी सी अगर आपने कान को टच करें there are bones तो भई फुजूल तो नहीं होगी obviously आपकी बोड़ी किसी काम की है let's go to the skeleton side अच्छा जी थोड़ा clear out कर लेते हैं पहले इसको अब हमारे पास पूरा skeleton आया है तो भई this skeleton जो मैं आपको दिखा रही हूँ न this is basically the framework framework क्या होते है एक धांचा होते है किसी भी चीज का जो आप बना रहे हो first suppose जी मैं आपको कोई activity देती हूँ करने के लिए और आप पहले मुझे उस activity का idea देते है मैंने आपको बोला कि मैं खर से कोई अच्छी से painting बना कर ला and next day पहले मैं आपको बोलती है कि मुझे इस painting का idea चाहिए अब next day you come to me and you tell me कि मिस मैं पेंटिंग मना किस पारे में रहा हूँ या रही है सही है ना अब आप मुझे first suppose बताएंगे कि ये painting it's about nature मैं किसी animal की painting में आ रहे हूँ मैं किसी परिंदे की painting में आ रहे हूँ I'm drawing like you know I'm painting a bird or something or maybe I'm painting a human or something or a flower तो that's called framework क्योंकि आप मुझे एक idea दे रहे that's a whole idea right ये एक धांचा होता है कि जिसके ओपर आपके बाकी के जो काम में वो खड़ा होता है तो हमारे जीसम का धांचा are the bones और bones मिलकर एक पुरा skeleton तियार करती है जो basically हमारी body को hold करता है यानि कि आपको बिल्कुल खड़े रखता है without your bones your body would fall on the ground अगर आपको बास बोन्स ने होगी आपकी बड़ी जमीन पर गिए अगर आप अपनी हाथ की skin ही जैसे अपनी बोल्स रिकाल दे आपका हाथ किसी काम का नहीं रहेगा आपनी देखाना आप fracture हो जाते हैं लोगों के हाथ पर टूच जाते हैं और फिर वा किसी काम की नहीं रहते हैं उनके पर plaster चार जाते हैं अच्छी चाहास है वक्त के लिए and then they are not able to do anything so that's why bones are important because if your bone is broken or if you don't have any bones your body is useless useless यानि कि आपकी body कुई काम नहीं कर सकती उसके बाद your bones also protect the part of your body आपकी bones जो है आपका धांचा तो खड़ा करती ही करती है आपकी body को तो लेकर खड़ी भी होती ही होती है लेकिन आपकी body parts को भी protect करती है अब the skull is like a helmet which protects the brain अब आपका पुरा सर है जी यह एक helmet की तरह है अब इस सर के नदर यहां कहीं आपका brain है जिसको आपके skull ने cover किया हुए वर्णा जिसे अगर तो यह skull ना हो ना तो आपका brain तो भी खुरावा होगा और आपके brain को आराम से कोई भी भी लुकसान पहुचा सकता है आपका brain इतना नाञजवक है आपके आपके बहुत होगावा जावा नाजवक है वो आपके बाकी और स्ट्रॉंग है अगर वो ऐसी इक खुल्या रहा जाए तो अ déclar हमें आपके बहुत सारे नुक्सानात हो साथिये ना तो यह स्छान आपका ग और आपका brain यह मतिश्का ग यह रखतीय आ चाहे तो आच्छा जी दूसरा है अब यह तो आपके पस नमबर वन होगा है नमबर तु हमारे पास है रिप्स तरिप्स प्रट्रेक्ट यो हार्ट एंड लॉंग सही न हमारे पास जो स्कूल है न वो ब्रेंग को प्रटेट करता है और जो रिप्स है न हमारे पास सॉरी जो रिप्स है वो हमारे पास हार्ट और लंग्स को प्रटेट करती है हार्ट क्यानी के यह हमारे पास जो है रिप्स हो गई यहां हमारे पास लंग्स है और यह राइट और यहां हमारे पास कहीं हार्ट है ओके तो रिप्स का यह वाला काम है अब जी हम यहां पर He wants us to take care of the things which He gave us Allah Ta'ala की नेवत हैं We should care about them आखरत में हम सब से पुछा जाएगा के भई I gave you the bones आप ने उनकी केर की है नहीं की? सही है So for that, protect those skull bones and your brain inside by wearing a helmet for cycling and other sports बोल रहे हैं के भई बहार जाते हैं तो helmet पैना करें जरा cycling के लिए जाते हैं या bike पर जाते हैं जिसमेर भी जाते हैं helmet is necessary अगर आप बहार जा रहे हैं ताके वो आपकी skull को protect कर रहे हैं अगर आपका skull आपकी brain को protect कर रहे हैं तो आपकी skull को भी protection की जरात है and that will be the helmet which is gonna protect your brain and your skull अगर आपका skull protected ने होगा तो आपका brain कैसे protected होगा right if you play okay थोड़ा change कर डेते हैं if you play sports like football, hockey and cricket always wear all the right equipment अब आपने लेखा होगा के भई हमारे cricket है जैसे के शायदा फीदी लेने बहुत ज़्यादा famous है भई जब ये बैट लेकर जाते हैं helmet की तरह ने पूरा पहना होता है उनने अपने पैर पर जो है पूरे जो है क्या नाम है equipment से पहने होते हैं अगर ये भाग रहे हैं पिछ पर तो जब ये किरते हैं तो उनने हाथ पर पूरे पहने होते हैं अपनी नीज पर पहने होते हैं तो इननने अपना को एक तरह से पूरे cover ही होता है पूरी equipment से पहने कर सही है तो basically क्यों होता है ताथिया को ये पिश पे भाग रहे है बैट लेकर तो ये अगर ये गिरते हैं तो इनको छोटना लगे और पर छोट लगे भी तो बहुत माइनर सी लगे फिर इनकी हड़ी को तो at least लुकसान ना पहुंच जाए साही है न अच्छा जी उसके बाद आपने कि अच्छा है कि इस बता रहे हैं, Stretten your skeleton by drinking milk and eating other dairy products, be active Spretern YOUR skeleton मतलब अपनी पोरी body को आपने एक strength देनी है, सही है, वो strength आपने कैसे देनी है, वो ताकत आपने कैसे देनी है कि आपने dhoodh पीना है सहें? आपने डूद पीना है और आपने डेडी पर्टर्स खाने हैं कि आपने टहिए कर एसितमाल रखना है you have to eat the eggs you have to eat the bread and you have to eat the healthy foods for your for your bones right but most importantly you have to drink milk every day in order to keep your bones healthy सहें हो गया? और active रहें specially in this lockdown when there is corona all over the world आप खर में हैं और you know a lot of people are resting on this, they are so lazy, they have become so lazy तो इस वाले जो पूरे पार्ट में आपका फर्जी है बनता है अपनी बोडी को healthy रखने के लिए that you have to be active, say na be more active like be you know play around and you know just help your parents out, help yourself out but please be active, don't be lazy, that's how you are gonna take care of your bones, say आज कर जो हमारा बोन्स का लेक्चर है वो यहीं पर end होता है, I hope आपको जो है यहारा लेक्चर समझ में आ गया हो, thank you very much